नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आप सबकी होस्ट और दोस्त प्रिया। आज मैं बात करने वाली हूं यूट्यूब के नए अपडेट्स के बारे में और साथ ही साथ अडानी और मोदी की रियलिटीज के बारे में। आप इसलिए वीडियोस के अंत तक बने रहें। आज मैं बात करने वाली हूं Manoj Dey के बारे में। Manoj Dey एक वीडियो अपडेट किए, वो हम सभी यूट्यूबर्स के लिए एक Good News दिए। ये Good News हम सभी के लिए काफी बेनिफिशियल है। जी हाँ, पर कैसे? एक्चुअली यूट्यूब ने 2023 में दो दो अपडेट्स दिए हैं जो हम सभी यूट्यूबर्स के लिए बड़ी अच्छी खबर है। फर्स्ट फरवरी को यूट्यूब अपडेट किए कि शॉर्ट्स पर होगी अर्निंग और अब यूट्यूब वीडियोस की व्यू भी हम बढ़ा सकते हैं और साथ ही साथ अर्निंग भी बढ़ जाएगी, लैंग्वेज चेंज होंगी। पर कैसे? जैसे कि हम सभी को पता है यूट्यूब के नए सीईओ है इंडिया से Neal Mohan Ji. वो हम सभी के लिए एक बड़ी अच्छी खबर लाए हैं। वो यूट्यूब वीडियोस की लैंग्वेज को चेंज करने के लिए एक इजी ऑप्शन लाए हैं और इसी रिलेटेड Manoj Dey बड़ी अच्छे तरीके से इस न्यू Good News को एक्सप्लेन किए हैं।
ठीक है, हिंदी लैंग्वेज में बनाते हो, मैं भी हिंदी में वीडियो बनाता हूँ। अब क्या हुआ कि मान लीजिए कि मेरा ये वाला वीडियो, जैसे ये वीडियो आप देख रहे हो, तो किसी यूएस के पर्सन के पास चला गया, यूट्यूब ने इंप्रेशंस भेज दिया, ठीक है, अमेरिका में। अब उनको हिंदी नहीं समझ में आता है, उनको क्या समझ में आता है, वो मेरा वीडियो देखेगा, लेकिन जब देखेगा कि हिंदी में मैं बात कर रहा हूं तो वो क्या करेगा, वीडियो को नहीं देखेगा, वो एग्जिट कर देगा। या फिर दोस्तों अभी तक एक ऑप्शन था कि आप अगर हिंदी में वीडियो बना रहे हो तो आप नीचे कैप्शंस लगा सकते हो इंग्लिश में, मतलब आप जो भी कैप्शन में आएगा, टाइपिंग में, राइट में आएगा, ठीक है, लिखा हुआ। लेकिन दोस्तों अब क्या हुआ कि यूट्यूब ने एक इतना बड़ा अपडेट कर दिया, ये दूसरा सबसे बड़ा अपडेट है। अभी देखते हैं इस साल में और क्या-क्या अपडेट आने वाले हैं, अभी तो ऐसे बहुत सारे अपडेट आने वाले हैं। तो ये दूसरा है कि अब आपके वीडियो को मल्टीपल लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा यूट्यूब खुद, आपको करना भी नहीं पड़ेगा। जो हमें वो हमें लगवाना पड़ता है, लिखवाना पड़ता है राइटर से, बट आपका लैंग्वेज जो है, अगर आप हिंदी में वीडियो बना रहे हो तो ये ऑटोमेटिक से मल्टी लैंग्वेज में कन्वर्ट यूट्यूब इसको खुद कर देगा, आपको करने का भी जरूरत नहीं है। अभी आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा ये क्या चीज है, चलिए मैं यहाँ पर एक्सपेरिमेंट करके दिखाता हूँ। ये कुछ कुछ चैनल्स पर अप्लाई भी होना शुरू हो गया है, सबके चैनल पर धीरे धीरे हो जाएगा, तब आएगा मजा, और कैसे व्यूज बढ़ेगा, अर्निंग, वो सब कुछ मैं बताऊंगा। सबसे पहले अब यहाँ पर मैं दिखाता हूँ कि किनके चैनल पर यह अपडेट आया। सबसे पहला दोस्तों अभी मिस्टर बीस्ट, सबसे बड़ा, ठीक है, अभी देख सकते हो कितना 136 मिलियन सब्सक्राइबर्स है, इनके चैनल पर ये अपडेट लागू भी हो गया है, ठीक है। तो देखिए इनका बहुत सारा वीडियोस है, आप कोई भी वीडियो पाए इनके चले जाओ, ठीक। अब देखो आप बहुत सारे मल्टी लैंग्वेज में इनका कोई भी वीडियो देखिए, मैं बहुत नीचे चला गया, साल भर पहले का, दो साल पहले का वीडियो में चला गया, ठीक है। चलिए ये वाला वीडियो ओपन करते हैं। अब ये इंग्लिश, इंग्लिश में आ रहा है, अभी हम लोग इसको इंग्लिश में ही सुन सकते हैं क्योंकि वीडियो इंग्लिश में बना हुआ है, इंग्लिश सबटाइटल्स भी आ रहा है। बट अगर वीडियो को हिंदी में देखना है, आपको सिंपल से सेटिंग वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप जैसे नीचे जाओगे तो एक ऑप्शन मिलेगा ऑडियो ट्रैक। पहले नहीं हुआ करता था यूट्यूब पे, अभी आ गया ऑडियो ट्रैक और देखिए 12 ऑडियो इसमें है, 12 लैंग्वेज। अब यहाँ डिफॉल्ट इंग्लिश में सेलेक्ट किया हुआ है क्योंकि ये वीडियो इंग्लिश में बना हुआ है। अब यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने देखिए बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, लैंग्वेज, ठीक है, थाई, स्पेनिश, रशियन, टर्किश, इसी तरह करके देखिए हिंदी भी हमारा ऑप्शन। बड़ी बात है कि चलिए हिंदी भी है, हिंदी लैंग्वेज गाइज नहीं मिलता है मैक्सिमम टाइम। लेकिन मैंने आप लोग या कि अभी हमारे जो नए यूट्यूब सीईओ है वो है हमारे इंडियन सीईओ, जिनका नाम था नील मोहन। अब इंडियन सीईओ है, बेनिफिट्स आप लोग को देखने को मिलेगा और देखने को मिलना शुरू भी हो गया है। अब देखो मैं यहाँ पर कर देता हूँ हिंदी के ऊपर, हिंदी में हो गया है कन्वर्ट। अब जब इस वीडियो को मैं प्ले करूंगा तो ये हिंदी में बात करेगा, ये देखिए।
मैंने पांच स्टोर्स में से उनकी एक एक चीज खरीदी।
आगे मैं बात करने वाली हूँ Dhruv Rathee के बारे में। Dhruv Rathee एक नई वीडियो अपडेट किए। इस वीडियो में अडानी और मोदी की रियलिटीज को हमारे सामने लाए। जैसे कि हम सभी को पता है लास्ट मंथ अडानी की पोजीशन डाउन हो गई, पर ऐसा कैसे अचानक से हो गया, उनकी पोजीशन अचानक से कैसे डाउन हो गई? Dhruv Rathee अडानी की रियलिटीज को हमारे सामने लाए।
करोड़ रुपीस का नुकसान हुआ और सरकार के पैसे का नुकसान मतलब जनता के पैसे का नुकसान। दूसरा आरोप है फॉरेस्ट दुरुपयोग किया जाना। नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने मई 2014 में और टाइम्स ऑफ इंडिया की है अक्टूबर 2014 की। Centre clears 370 एकड़ फॉरेस्ट लैंड फॉर अडानी प्लांट। यह हुआ महाराष्ट्र में। इसके बाद 2018 में और 142 हेक्टेयर्स को गया, इस बारी सेंटर गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के द्वारा, और दोनों को उस वक्त भी किया जा रहा था। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने रिस्पॉन्स में कहा कि ये जो फॉरेस्ट जमीन डिमांड करी गई है इनके द्वारा, ये बिम है और इस जमीन को दिए जाने से एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। आप पूछोगे कितनी एम्प्लॉयमेंट, तो इन्होंने कहा कि रेजिडेंट्स को जॉब्स मिलेंगी और इनडायरेक्टली 250 रेजिडेंट्स को, टोटल में 350 जॉब्स। मार्च ही अडानी ग्रुप को इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिला करीब 1550 हेक्टेयर्स यूज करने का मुंद्रा स्पेशल इकोनॉमिक जोन के लिए। फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी ने इस चीज को लेकर कहा कि ये फॉरेस्ट, ये नॉन फॉरेस्ट्री यूज के लिए इस्तेमाल किया जाएगा ज्यादातर इसमें से। तीसरा आरोप है यहां पर एयरपोर्ट घोटाले का आरोप। नवंबर कैबिनेट 6 एयरपोर्ट्स के प्राइवेटाइजेशन को अप्रूव करता है। अब यहां पर एयरपोर्ट्स का प्राइवेटाइजेशन कराया जाना का मुद्दा है। यह भी सवाल उठाना चाहिए यहां पर कि जो एयरपोर्ट प्रॉफिट कमा रहा हो, अच्छा खासा प्रॉफिटेबल बिजनेस हो, उसे क्यों प्राइवेटाइज किया जाता है? जब तक कोई ऑर्गेनाइजेशन सरकार के अंडर है और प्रॉफिट कमा रही है तो उसका प्रॉफिट जाता है सरकार के पास, जिस आ सकता है। लेकिन अगर उसे प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा तो उसका प्रॉफिट सिर्फ एक कॉर्पोरेट कंपनी के पास जाएगा और फायदा भी उसी को ही होगा।
आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and take care.